In class 5th, हम पढ़ रहे हैं subject English first, इसमें lesson number 6 हम start करेंगे और lesson का name है the twins, twins मतलब जुड़वा है ना होते है ना twins brother भी होते है, sister भी होते है, मतलब एक ही शकल के जब दो लोग होते हैं, है ना तो उन्हें क्या बोलते है, जो एक ही साथ उनका birth होता है with the same mother है ना, और with same time, similar time, तो वो क्या कहलाते हैं, twins ठीक है, ये तो ये poem है, जिसमें ये दो twins brother है, देखिए थोड़ी funny सी है poem चले start करते हैं, in form and feature, face and limb, I grew so like my brother that folks got taking me for him and each for one another, इसमें जो मतलब poet है, वो ही मतलब अपने बारे में बता रहा है कि मैं, बिल्कुल feature से है न, अपने face से, मैं किस की तरह बड़ा हुआ, अपने भाई की तरह है है न, और हम एक दूसरे के साथ, actually बहुत तरह से mix हो चुके है it puzzled our lover, kit and kin, it reached a fearful pitch, for one of us, I was born a twin, yet not a soul new witch तो हम बहुत ज़्यादा क्या है, हर चीज में बहुत ज़्यादा confused हो जाते है twins होते हैं, तो confused हो जाते हैं, समझ नहीं आता कि कौन, कौन है one day to make the matter worse, before our names were fixed, as we were being washed by nurse, we got completely mixed और actual में हमारे साथ क्या हुआ, कि हमारे नाम भी तब तक fixed नहीं हुए थे और उससे पहले ही, मतलब जब बच्चे पैदा होते हैं, तो nurse उनको एक बार क्या करती है मतलब वो कराती है, उनके कपड़े उपे change करती है, उन्हें wash करती है तब हम एक दूसरे से, बिल्कुल क्या हो गए, mix हो गए and thus you see by faith's decree, your brother nurse whom, my brother John got Christian me and I got Christian him तो मेरा भाई जो John था, वो मैं बन गया और मैं वो, मतलब एक दूसरे में हम ऐसे, बिल्कुल mix हो गए, na confusion हो गई कि कौन है, हमारे name में भी बहुत ज़्यादा confusion हो गई this fatal likeness even dog, my footstep went at school and I was always getting flogged for John turned out a fool तो ये मतलब जो थी twins की क्या हुआ, आगे भी ये सब चलता रहा, क्योंकि वो तो सेम दिखते थे, तो जहां भी जो जाएंगे तो वही confusion होगी तो जब वो स्कूल में गए, तो वहां भी ऐसी हुआ, उसने कहा कि मैं तो intelligent था, तो कई बार में क्या हुआ, लेकिन पीटा जा चुका हूँ, किस वज़े से, जॉन के लिए, क्योंकि teacher उसे क्या समझ लेती थी, जॉन, जबकि जॉन कैसा था पढ़ाई में, थोड़ा फूल था, तो पढ़ाई में अच्छा नहीं था, तो उसकी जगे मैं ही पिट जाता था, अपने भाई की जगे I put this question fruitlessly to everyone I knew, what would you do if you were me to prove that you were you? तो ये question में, कितनी बार किन सबसे पूछ चुका हूँ, जिन जिन को मैं जानता हूँ, कि ऐसा, मैं क्या करूँ, अगर मैं तुम हो जाओ, और मैं ये प्रूप करूँ कि तुम मैं हूँ, मतलब, वो एक दूसरे में इस तरह से mix होगे थे, उनकी जो face था बिलकुल, same same था, तो कई बार वो बिचार, उसकी जगे वो बिट जाता था, our close resemblance turned the tide of my domestic life, और आगे जब वो बड़े हुए, उनकी जो family बनी है, मतलब, जब उनकी क्या होई, शादी वगेर होगी, तब ही, क्या होई, ये confusion चलती रही, for somehow my intended bride become my brother wife, तो जब जिस, मतलब, जिस bride से, जिस दी करने की plan कर रहा था, वो actual में मेरे भाई की wife बन गई, वहाँ भी इतनी ज़्यादा confusion हो गई, in fact, year after year the same absurd mistake went on, और वास्तव में क्या हुआ, साल, मतलब, कई साल गुजरने के बाद, एक silly mistake हो गई, मतलब, और भी बहुत बड़ी गलती क्या हुई, कि जब मैं मरा, and when my dad, ज इसे दफना दिया गया मेरे भाई को, that was the silliest mistake है, तो बहुत ज़्यादा इन दोने में confusion हो जाती थी, क्यों, क्योंकि वो दोनो twins से जुडवा थे, तो आप students, ये दुबारे से read करेंगे, एक बार पढ़ेंगे, और उसके बाद word meaning, और इसके rhyming words, अपनी notebook में करेंगे,